नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel technical gardening with Abhi में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि करेले को सीड से हम कैसे उगाएं, क्या प्रक्रिया है karela उगाने की, कि हमें जल्दी से जल्दी इस प्रकार karela जर्मिनेट हो जाए और इसे हम ट्रांसप्लांट कर लें। चूँकि summer vegetables के सीज़न आ गए हैं और इन्हें लगाने में हम जितना लेट होंगे उतनी ही लेट हमें हार्वेस्टिंग मिलेगी। तो दोस्तों आइए स्टार्ट करते हैं वीडियो कि करेले को हमें कैसे लगाना है। वीडियो में आखिरी तक बने रहिएगा। लास्ट में मैं इन्हें ट्रांसप्लांट भी हमें करना है, तो ट्रांसप्लांट कैसे करना है, ट्रांसप्लांट करते समय क्या-क्या सावधानियां बरतनी है और फिर कौन सी compost हमें इसमें देनी है, सारी चीज़ें देखेंगे एक एक करके। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो को। दोस्तों ये देखिए करेले का बीज है, इसे हमने ओवरनाइट भिगा के रख दिया था। अब ये आ, लगाने के लिए, चूँकि करेले की जो सीड होती है दोस्तों, ये मैं दिखाऊं आपको कि इनकी जो सेल्स होती हैं वो काफ़ी हार्ड होती हैं। तो हार्ड सेल की वजह से ये जर्मिनेट तो होते हैं पर काफ़ी ज़्यादा टाइम लेते हैं जर्मिनेशन में, इसलिए इन्हें हम ओवरनाइट भिगा के छोड़ते हैं ताकि ये सेल्स जो हैं वो फूल जाएँ और फूल कर सॉफ्ट हो जाएँ। तब जब ये मिट्टी में जाएंगी तो इनमें जर्मिनेशन प्रोसेस ज़्यादा जल्दी होगा। तो इसलिए हमने इन्हें ओवरनाइट भिगा के छोड़ दिया था और अब ये सीडलिंग लगाने के लिए पूरी तरह से रेडी है। अब ये जो दिख रहा है आपको, ये हमारा थर्मोफॉर्म पॉट में हमने सीडलिंग मिक्स ले रखा है। सीडलिंग मिक्स कैसे बनाना है, हमने इसमें 50% cow dung compost, 50% cocopeat ली है। चूँकि गर्मियों का मौसम आ गया है, धूप बहुत तेज़ होने लगी है, तो मॉइस्चर इसमें से बहुत जल्दी उड़ जाता है। मौसम में अब नमी ख़त्म हो गई है, इसलिए हमने Cocopeat का यूज किया है। इसके अलावा हम इसमें लेंगे एक चम्मच राख। राख का काम होता है दोस्तों, इसमें कोई फंगस ना लग पाए, कोई फंगस पनपे नहीं हमारे पौधे में, बीज में जो ख़राब हो जाते हैं फंगस के कारण। तो हम एक चम्मच राख मिलाएं। इन तीन चीज़ों के अलावा मैंने इनमें कुछ भी नहीं लिया है। तो आप ये देख सकते हैं मैं इसमें तीन से चार सीड्स लगाऊंगा। अब देखिए सीड लगाने का जो तरीका होता है, आप चाहें तो सीड्स को ऐसे भी लगा सकते हैं या फिर आप सिंपल इस सीड को ऐसे रख के, जितनी सीड्स लगाने का जो गोल्डन रूल होता है, जितनी सीड की मोटाई होती है उतनी ही उसकी डबल गहराई में हमें सीड्स लगानी होती है। तो मैं इसमें तीन करेले के बीज एक पॉट में लगा दूंगा और लगाने के बाद इन्हें ढक देंगे अच्छे से। और ढककर दोस्तों हम इसमें कर देंगे वाटरिंग। वाटरिंग हमें इतनी करनी है कि जो हमारे गमले की मिट्टी है, इसमें थर्मोफॉर्म पॉट की मिट्टी है, पूरी तरह से मिट्टी हमारी गीली हो जाए।
मिट्टी पूरी गीली होनी इसलिए भी ज़रूरी है क्योंकि अगर सिर्फ ऊपर ऊपर मिट्टी गीली होगी तो नमी इसकी बहुत जल्दी ख़त्म हो जाएगी। तो देखिए नीचे से पानी ड्रेन होने लगा, मतलब हमारे गमले की मिट्टी पूरी गीली है और बहुत ही अच्छा ड्रेनेज सिस्टम इस मिट्टी का है। तो इस प्रकार हमने इसे लगा दिया है और लगाने के बाद मैं आपको दिखाऊं, ये जो मैंने लगा के रखा है ये 10 दिन में करेले मेरे देखिए जर्मिनेट होके 10 दिन आ, पुराने बीज लगाए हुए हैं और 10 दिन में आप देख सकते हैं रिजल्ट कितना बेहतर रिजल्ट मुझे मिला है। तो दोस्तों आप लोग भी इस प्रकार करेले के सीड्स लगा सकते हैं। अब ये एक चीज़ और आप ध्यान रखिएगा कि जब स्प्राउटिंग होने लग जाती है सीड्स में, तो स्प्राउटिंग होने के बाद जब इसमें ट्रू लीव आने लग जाए तब इसमें आप लिक्विड compost ज़रूर एक बार दे दें। ट्रू लीव्स आने लग जाए, जैसे देखिए ये ट्रू लीव्स हैं, तो जब आपको ट्रू लीव्स दिख जाए निकलती हुई तो इसमें लिक्विड compost गाय के गोबर कंडे से कंडे से या फिर जो भी आपके पास काउडंग compost है उससे बनी हुई लिक्विड compost जो होती है उसे एक बार ज़रूर इसमें दे दें। इससे पौधे की ग्रोथ बहुत ही फास्ट होने लग जाती है। तो दोस्तों अब आइए इन्हें हम ट्रांसप्लांट करके देखते हैं कि ट्रांसप्लांट कैसे करनी है और फिर ट्रांसप्लांट करते समय क्या-क्या सावधानियां हमें बरतनी है। तो दोस्तों आइए हम ये देखिए मेरा 18 बाय 18 इंच का ग्रो बैग है, इसमें मैंने तैयार करके रखा हुआ है। इसकी जो मिट्टी है मैं बता दूं आपको मिट्टी कैसे यूज करनी है। मैं जो बनाता हूं मिट्टी, इसमें मेरे को 40% गार्डन सॉइल है, 40% राइस हस्क है और 20% मैंने इसमें काउडंग compost लिया है। क्योंकि हर बार हम मिट्टी में कंपोस्टिंग करते हैं तो अगर फ्रेश मिट्टी आप लेके आ रहे हो तो compost की मात्रा बढ़ाइए। अगर आप गमले की पुरानी मिट्टी यूज कर रहे हैं तो compost आपको बहुत ज़्यादा नहीं लगना डालना है। तो इस प्रकार मेरी मिट्टी तैयार है और इसमें हमने एक्स्ट्रा से डाल एक्स्ट्रा में डाला है दो मुट्ठी नीम खली, एक मुट्ठी बोन मिल पाउडर, दो मुट्ठी Sarso Khali और थोड़ी सी फंगिसाइड पाउडर। तो ये सारी चीज़ें मिला के हमने ये मिट्टी तैयार की हुई है। अब देखिए इसमें हम पौधे को ट्रांसप्लांट करेंगे। तो दोस्तों इस एक 18 बाय 18 इंच के गमले में हम दो पौधे करेले के लगाएंगे। जब भी आप करेले के पौधे या फिर कोई भी क्रीपर वाले पौधे, बेल वाले पौधे लगाते हैं तो आप उसको ऐसी जगह पे लगाइए जहां से उसे आप स्पेस दे पाएँ कि वो ऊपर की तरफ चढ़े, उसे चढ़ने के लिए जाल बना पाएँ, जगह दे पाएँ। तो इस प्रकार देखिए, अब देखिए इसमें कितनी अच्छी रूट सिस्टम है, कितना अच्छा रूट ग्रोथ हुआ है। इसीलिए हम थर्मोफॉर्म पॉट का यूज करते हैं जो कि बहुत ही बेहतर होता है रूट ग्रोइंग के लिए पौधे के, और इनसे सीड सीडलिंग्स को निकालना भी बहुत आसान होता है। तो इस प्रकार देखिए हमने इस पौधे को इसमें ट्रांसप्लांट कर दिया। अब इसमें हम कर देंगे वाटरिंग।
वाटरिंग जब करेंगे आप फर्स्ट टाइम तो बहुत ज़्यादा हमको वाटरिंग नहीं करनी, चूँकि इसकी रूट्स जो है इतनी ही एरिया में रहें, तो हमें वाटरिंग जो करनी है उसमें ये ध्यान रखना है कि मिट्टी जो हमें गीली करनी है वो इस रूट के आसपास की ही करनी है, तो ज़्यादा पानी वेस्ट नहीं करना है हमें, तो इसकी वाटरिंग इसके हिसाब से ही करनी है। तो इस प्रकार दोस्तों हमने इसमें कर दिया है वाटरिंग। वाटरिंग की मात्रा हमने आपसे पहले ही बता दी है कि बहुत ज़्यादा नहीं रखनी है। एक दो दिन बाद जब थोड़ी ग्रोथ आपको नई दिखने लगे पौधे में तो आप इसमें फिर गोबर की खाद अलग से और लिक्विड compost जितना हो सके प्रेफर करें। पौधा आपका जब दो फुट का हो जाए तब आप ड्राई compost यूज करें। तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। अगर कोई सुझाव हो आपके पास तो उसे हमें ज़रूर दें कमेंट के माध्यम से। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।